गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज हम पढ़ेंगे ओ की मात्रा पर आधारित लेसन Tota aur Mor। देखिए नूतन गुंजन पेज नंबर फिफ्टी पे एक पेड़ पर दो पक्षी रहते थे। ठीक है, एक था मोर और एक था तोता। जैसे पिक्चर में आपको दिखाई दे रहा है कि एक पेड़ पर दो पक्षी रह रहे हैं, एक का ये मोर है इधर से और एक है तोता। तोते का घर पेड़ पर था, मोर नीचे धरती पर नाचता, वह रात को पेड़ पर सोता। मोर और तोता मित्र बन गए। मित्र मीन्स वो दोनों दोस्त बन गए। अब जब वो मित्र बन गए तो एक दिन मोर को भूख लगी। उसने तोते से कहा, मुझे भूख लगी है। किसने कहा? मोर ने तोते से कहा, मुझे भूख लगी है। तोता बोला, लो ये फल खाओ। उसके पास फल थे तो उसने बोला, लो ये फल खाओ, आज सुबह बगीचे से लाया था, कि मैं सुबह ही बगीचे से ये फल लाया था, खाओ खाओ। मोर ने पूछा, तुम और तुम न खाओगे? क्या तुम फल नहीं खाओगे? जब मोर ने पूछा कि क्या तुम नहीं खाओगे, तो तब तोता बोला, एक तेरा और एक मेरा, दो फल हैं तो एक तुम्हारा और एक मेरा। तुम मेरे मित्र हो, मेरे दोस्त हो, चलो हम साथ साथ खाते हैं। अब पृष्ठ संख्या पेज नंबर 51 पे अभ्यास प्रश्न। प्रश्न है हमारे पास, सही शब्द लिखकर उत्तर पूरे करो। यहाँ पर शब्द पहले से ही दे रखे हैं, जमीन, मोर, पेड़, फल और तोता। अब हमें इन्हें चुनकर सही जगह पर लिखना है। क प्रश्न है, पेड़ पर कौन-कौन रहते थे? इसका आंसर आएगा, पेड़ पर मोर और तोता रहते थे। पहले वाले खाली जगह में आएगा मोर और दूसरी वाली खाली जगह में आएगा तोता। अब ख प्रश्न है कि मोर कहाँ नाचता था? इसका आंसर आएगा, मोर जमीन पर नाचता था। खाली जगह पर आएगा जमीन। ग प्रश्न है, मोर कहाँ सोता था? इसका आंसर आएगा, मोर पेड़ पर सोता था, मीन्स खाली जगह पर आएगा पेड़। घ प्रश्न है कि तोते ने मोर को क्या दिया? इसका आंसर आएगा कि तोते ने मोर को फल दिया, तो खाली जगह में आएगा फल।
प्रश्न है कि चित्रों में रंग भरो और नाम लिखो। तो आपको तोता इस तरह से, जैसे मैं चित्र है ऐसा तोता बनाना है और लिखना है तोता, और फिर मोर का चित्र बनाना है और लिखना है उसमें मोर। ओके।